आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
In this question we have given briefly discuss the concept of torque और moment of a force. तो हमें क्या डिस्कस करना था? Briefly discuss the concept of torque. Torque क्या होता है उसका कॉन्सेप्ट हमें डिस्कस करना था। torque को एक और नाम से जाना जाता है moment of force. Moment क्या होता है? कोई भी बॉडी पे जो force एक्ट करता है, अगर वो force बॉडी को किसी पॉइंट या एक्सिस के अबाउट रोटेट करवा रहा होगा तो वो force हमें क्या देगा? torque या moment दे रहा होगा। मान लेते हैं इस तरह से हमारे पास कोई एक रॉड है, मैं रॉड का एक एंड हिंज कर देता हूँ, यहाँ पे फिक्स कर देता हूँ। लेट से पॉइंट ओ से मैंने क्या किया, रॉड को फिक्स कर दिया। अब मैंने रॉड के दूसरे एंड पे एक force लगाया इस तरह से। ये force देखो रॉड के लेंथ के पैरेलल, मान लेता हूँ रॉड का लेंथ एल है, तो ये जो force अभी मैं लगा रहा हूँ रॉड पे देखो रॉड के लेंथ के पैरेलल है। ये force बॉडी को कौन सा मोशन करवा सकता है? सिर्फ और सिर्फ ट्रांसलेशन मोशन। अगर मान लेते हैं हमारे पास ये पॉइंट मैं हिंज ना किया होता तो जैसे ये force लगाओगे रॉड देखो इस तरह से स्ट्रेट लाइन मोशन करना शुरू कर देती। तो ये force बॉडी को सिर्फ और सिर्फ कौन सा मोशन करा सकता था? ट्रांसलेशनल मोशन। तो क्या हमें ये force कोई भी बॉडी को ट्रांस सॉरी रोटेशनल इफेक्ट देगा? नहीं देगा, क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ बॉडी को स्ट्रेट लाइन मोशन करा सकता था। क्लियर? अच्छा, मान लेता हूँ अगर इस एंड को मैंने हिंज्ड कर दिया तो अब ये ट्रांसलेशन मोशन भी नहीं करेगा, सिर्फ force तो लग रहा होगा, लेकिन देखो रॉड का पॉइंट ओ के अबाउट हिंज्ड है तो ये ट्रांसलेशन मोशन भी नहीं करेगा। तो यहाँ पे देखो क्या ये force हमें moment देगा? नहीं, क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ ट्रांसलेशनल मोशन करा सकता था। अगर रॉड हिंज्ड होगी तो ये ट्रांसलेशन मोशन भी नहीं करा पाएगा। moment क्या होता है? ये जो force है बॉडी को किसी पॉइंट या एक्सिस के अबाउट रोटेट कराए, तो क्या ये रॉड रोटेट कर रही है इस force की वजह से? नहीं। दूसरा एग्जांपल मैं मान लेता हूं कि अगर इसी force को मैं रॉड के लेंथ के परपेंडिकुलर लगा देता ऊपर की तरफ या नीचे की तरफ, ये जो वही सेम force था रॉड की लेंथ के परपेंडिकुलर मैंने लगा दिया, तो ये force क्या करेगा? रॉड को ऊपर उठाएगा। चूंकि रॉड पॉइंट ओ के अबाउट हिंज्ड है तो देखो पॉइंट ओ के अबाउट रॉड रोटेट कर जाएगी, मतलब ये force एक हमें moment दिया होगा और इस force का जो moment होगा वही हमारा torque कहलाएगा। तो कुछ देर बाद देखोगे रॉड यहाँ से उठ करके कहाँ चली जाएगी? इस पोजीशन पे चली जाएगी। लेट्स से पोजीशन ए था, यहाँ से पोजीशन बी पे रॉड पहुंच जाएगी। कौन सा मोशन हुआ है? रोटेशनल मोशन। देखो पॉइंट ओ पे अगर आप बैठ कर देखोगे तो सिर्फ रॉड रोटेट कर रही होगी, क्योंकि इस पे जो force लगा था रॉड की लेंथ के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में लगा था, तो force अभी भी जो लग रहा होगा सेम मैग्नीट्यूड का होगा इसकी लेंथ के परपेंडिकुलर। तो ये जो force होगा देखो हमें क्या प्रोवाइड कर रहा होगा? रोटेशनल इफेक्ट, क्योंकि इस पॉइंट ओ और force के बीच की हमें ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस मिल रही थी, तो ये हमें क्या प्रोवाइड करेगा? रोटेशनल इफेक्ट। तो एक ऐसा force जो कि, किसी भी बॉडी को किसी पॉइंट या एक्सिस के अबाउट रोटेशनल इफेक्ट दे रहा हो, उसी force का हमें torque मिलेगा और उसको बोला जाता है moment of force equals to torque. तो torque अगर मैं जनरल डेरिवेशन करता तो आप अब तो पता चल गया होगा torque क्या होता है। एक ऐसा force जो किसी बॉडी को पॉइंट या एक्सिस के अबाउट रोटेट करे तो वो force हमें torque दे रहा होगा। अब मान लेता हूँ इस तरह से हमारे पास कोई एक बॉडी है इस तरह से, ठीक, जिस पे इस डायरेक्शन पे force लगा और हमसे पूछा जा रहा है कि कोई एक पॉइंट यहाँ पे है, मैं अब डेरिवेशन कर रहा हूँ torque का। मान लेता हूँ कोई एक पॉइंट ओ है, पूछा जा रहा है कि ये बॉडी का पॉइंट ओ के अबाउट torque लिखिए। तो सबसे पहले क्या करोगे, बॉडी को पॉइंट ओ से मिला दोगे। तो इस तरह से हमारे पास ये पोजीशन वेक्टर आर हो जाएगा। इसको अगर मैं थोड़ा आगे बढ़ाता तो ये पोजीशन वेक्टर लेट से force से कितना एंगल बना रहा है, थीटा। तो सबसे पहले टारगेट क्या होगा, जिस पॉइंट के अबाउट आपको torque चाहिए उस पॉइंट से बॉडी जहाँ भी हो, जिस डायरेक्शन में force लग रहा हो, उससे आप दोनों को मिला दोगे। अब यहाँ से अगर मैं torque लिखता तो torque का फॉर्मूला कितना होता है, पोजीशन वेक्टर क्रॉस जो बॉडी पे force लग रहा है आर क्रॉस एफ। अगर देखो torque इक्वल्स टू क्या होता है, अगर क्रॉस प्रोडक्ट हटाओगे तो आ जाएगा आर एफ साइन थीटा। इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ, देखो टाउ इज इक्वल्स टू आ जाएगा हमारे पास, देखो force जो बॉडी पे लग रहा था into R sine theta. R sine theta को मैंने ऐसे अलग कर लिया। अब मैं क्या करूंगा, जिधर बॉडी पे force लगता है जिस लाइन के अलोंग, उस लाइन को आगे पीछे आप बढ़ाओगे तो इसको बोला जाता है line of action of force. मतलब बॉडी इसी लाइन के अलोंग मूव कर सकती है जिधर force लग रहा है, तो इसको बोला जाता है line of action of force. तो इसको डायरेक्ट आप लिख सकते हो line of action of force, ये आ गया। अगर इस लाइन को पीछे बढ़ाओगे और जिस पॉइंट के अबाउट आप torque लिख रहे हो, ये पोजीशन वेक्टर मैं नीचे बना लेता हूँ, उस लाइन से परपेंडिकुलर ड्रॉप कर दो। तो इस पॉइंट से इस लाइन पे परपेंडिकुलर ड्रॉप करोगे तो देखो ये इसको बोला जाता है आर परपेंडिकुलर। अगर ये एंगल थीटा है तो ये भी एंगल थीटा होगा और ये आर परपेंडिकुलर देखो इस आर साइन थीटा का एक कंपोनेंट आएगा, तो क्या हो जाएगा आर साइन थीटा। तो आर साइन थीटा की वजह से आप यहाँ आर परपेंडिकुलर लिख सकते हो। तो force torque इक्वल्स टू क्या होगा, force into आर परपेंडिकुलर. ये सबसे इंपॉर्टेंट फॉर्मूला था torque का। तो आर परपेंडिकुलर क्या होता है, जिस पॉइंट या जिस एक्सिस के अबाउट आप torque लिख रहे हो उस पॉइंट से axis of sorry line of action के बीच की परपेंडिकुलर डिस्टेंस। क्या होता है आर परपेंडिकुलर, जिस पॉइंट के अबाउट आप torque लिख रहे हो उस पॉइंट से line of action of force के बीच की perpendicular distance is R perpendicular. Clear? तो इस तरह से हमारे पास torque ये डिफाइन होता है। साइन कैसे निकालते हो, torque वेक्टर क्वांटिटी है तो आप उसका डायरेक्शन ऐसे निकालोगे आर क्रॉस एफ करके। मान लेता हूँ कि इस तरह से कोई एक आ, हमारे पास एक ऐसे एक ऑब्जेक्ट था जो ग्राउंड पे रखा गया, ठीक, यहाँ पे। अब यहाँ से मान लो इसके दूसरे एंड पे मैंने एक force लगाया, इस तरह से force लगाया एफ। क्या ये एफ हमें रोटेशनल इफेक्ट देगा? डेफिनेटली। ये जो force होगा इस बॉडी को इसके सेंटर ऑफ मास जो पॉइंट होगा ओ के अबाउट रोटेट कर रहा होगा। तो यहाँ पे देखो इस पॉइंट ओ के अबाउट अगर आप torque लिखोगे, अभी मैं कहाँ पे लिख रहा हूँ, पॉइंट ओ के अबाउट, तो क्या चाहिए होगा अगर torque लिखोगे तो सबसे लिखोगे पॉइंट ओ के अबाउट जो torque आएगा tau equals to force into perpendicular distance. तो force आप लिखोगे इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस क्या होगा, लाइन ऑफ एक्शन, और जिस पॉइंट के अबाउट आप torque लिख रहे हो उसके बीच की perpendicular distance radius of this body हो जाएगी, तो एफ इंटू आर आ जाएगा। क्लियर? डायरेक्शन कैसे लिखोगे, आर क्रॉस एफ। आर की तरफ अपनी राइट हैंड का चारों फिंगर्स करो, force की तरफ कर्ल करो। तो आर देखो ऊपर की तरफ है पोजीशन वेक्टर, ऊपर की तरफ फिंगर्स करो, force की तरफ कर्ल करोगे तो राइट हैंड का थंब अंदर की तरफ जाएगा, मतलब जो torque आएगा इस प्लेन के परपेंडिकुलर अंदर की तरफ क्रॉस। या सेंस बता सकते हो। देखो ये जो force लग रहा है पॉइंट ओ के अबाउट बॉडी को किस डायरेक्शन में घुमाएगा, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमाएगा, तो इसको आप ऐसे क्लॉकवाइज भी बना सकते हो। ये आ गया मैग्नीट्यूड, तो torque ऐसे लिखा जाता है।
मान लेते हैं दूसरा एक एग्जांपल लेते हैं, कोई एक इस तरह से हमारे पास एक रॉड है, ठीक? यहाँ पे मैंने एक रॉड ले लिया, रॉड के इस पॉइंट को मैंने क्या किया, हिंज्ड कर दिया, यहाँ पे रॉड हिंज्ड है। अब मैं पूछूँ कि मान लेता हूँ कि मैंने रॉड के यहाँ पे एक फोर्स लगाया F और हिंज पॉइंट से इस फोर्स की डिस्टेंस मान लेता हूँ कितनी है, x है, और जो हमारे पास फोर्स लग रहा है रॉड की लेंथ के परपेंडिकुलर लग रहा है, तो आपको बताना है कि पॉइंट ओ के अबाउट torque बताइए। तो torque कैसे लिखोगे, फोर्स, देखो बॉडी पे फोर्स लग रहा है F into परपेंडिकुलर डिस्टेंस, तो लाइन ऑफ एक्शन ये हो जाएगा, लाइन ऑफ एक्शन से आ, जिस पॉइंट के अबाउट आप torque लिख रहे हो उसकी परपेंडिकुलर डिस्टेंस देखो ये x हो जाएगी, ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितनी हो जाएगी x, तो f इंटू एक्स आ जाएगा। सेंस कैसे लिखोगे, आर की तरफ पोजीशन वेक्टर की तरफ राइट हैंड की चारों फिंगर्स करो, मतलब इस डायरेक्शन में राइट हैंड की चारों फिंगर्स करो, फोर्स ऊपर है कर्ल करोगे तो राइट हैंड का थंब इस प्लेन के परपेंडिकुलर बाहर की तरफ आएगा। बाहर की तरफ का मतलब कि आप देख सकते हो जो torque आएगा वो हमारे पास एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन पे आएगा, ऐसे क्लॉक सेंस बना सकते हो। और आप ऐसे भी देख सकते हो पॉइंट ओ से जो ये फोर्स होगा रॉड को ऊपर की तरफ घुमाना चाहेगा, तो कुछ देर बाद देखो रॉड ऐसे यहाँ पहुँच चुकी होगी, ठीक। तो इस तरह से आप torque देख सकते हो, कैसे मैग्नीट्यूड लिखा जाता है, डायरेक्शन कैसे डिफाइन किया जाता है, तो यहाँ पे मैंने डिटेल में इसको डिस्कस कर लिया और यही हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। अच्छा, moment of force torque के बराबर ही होता है। मोमेंट क्यों बोला गया कि ये फोर्स जो है देखो बॉडी को rotational motion दे रहा है, मतलब एक मोमेंट प्रोवाइड कर रहा है, इसको torque ही बोला जाता है। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।